बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Article 2 of Qanoon e Shahadat order 1984। Article 2 generally हर लॉ में Article 2 या सेक्शन 2 मोस्टली इंटरप्रिटेशन क्लॉज या फिर डेफिनेशन क्लॉज होती है। डेफिनेशन क्लॉज या इंटरप्रिटेशन क्लॉज का मकसद क्या होता है कि आपने जो अल्फाज जो यहाँ पर एक एक्सप्रेशन जो वर्ड्स एक्सप्लेन कर दिया गया है, इनके मीनिंग जो यहाँ बताए गए हैं वही पूरे के पूरे एक्ट में यूज़ होंगे। यानी कि जैसे अब इसमें कोर्ट की डेफिनेशन बताई गई है तो कोर्ट लफ्ज़ कोर्ट जहाँ जहाँ पर भी पूरे एक्ट में यूज़ होगा तो उस कोर्ट से मुराद ये पूरी जो एक्सप्रेशन बताए गए हैं वो सारे के सारे एक्सप्रेशन लिए जाएंगे। और सबसे पहली बात जो इसमें ये लिखा हुआ है Article 2 की clause 1, in this order unless there is anything repugnant in the subject or context, मतलब ये कि सिवाय इसके कि कहीं पर कुछ और बयान किया गया हो तो फिर वो लिया जाएगा। रिपग्नेंट से मुराद कंट्रेरी, कंट्रेरी, कंट्रेरी मीन्स कि अगर यहाँ पर कोर्ट की डेफिनेशन जो बताई गई है वो हर जगह जहाँ पर भी कोर्ट लफ्ज़ यूज़ होगा वो वैसा का वैसा ही यूज़, वही मीनिंग उसके लिए जाएंगे। लेकिन अगर एक्ट के अंदर कहीं पर कोई और बात जिससे ये लगता है कि वो डेफिनेशन से कंट्रेरी है तो फिर वो कंट्रेरी वाली बात ली जाएगी, फिर ये जनरल बात नहीं ली जाएगी। फॉर एग्जांपल पीपीसी में पर्सन के डेफिनेशन जो बताई गई है तो वो पर्सन से मुराद association, body of persons, company वगैरह भी उसमें शामिल है। लेकिन अगर आप पीपीसी के मतलब पाकिस्तान पीनल कोड के सेक्शन 299 में देखें तो उसमें पर्सन की डेफिनेशन कुछ और बताई गई है। उसमें बताया है पर्सन से मुराद है ह्यूमन बीइंग, जो ह्यूमन अफेक्टिंग बॉडी वाले चैप्टर है उसके अंदर। तो फिर यहाँ पर जो है वो जनरल पर्सन की डेफिनेशन मतलब कंपनी, यानी कि अगर कोई किसी को कंपनी को डिमोलिश कर देता है तो उसके ऊपर वो वाला चैप्टर अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि उसमें भी तो लफ्ज़ पर्सन का वो जिक्र किया गया ना कि वो अगर किसी को कत्ल कर देता है तो कंपनी वो कत्ल का किसास क्लेम नहीं कर सकेगी ना। ये मकसद होता है कि वो अंदर एक्सप्लेन करने का अगर कुछ और वो है। लेकिन QSO में इस तरह की आगे कोई भी बात नहीं है। ये जो जनरल डेफिनेशन दी गई है इससे मुराद पूरे एक्ट में वही ले जाएगा। तो चलें शुरू करते हैं। कोर्ट, कोर्ट से मुराद है कि कोई भी जितने भी जजेस हैं वो सारे, जितने मजिस्ट्रेट हैं वो सारे के सारे कोर्ट कहलाएंगे, और हर वो शख्स सिवाय आर्बिट्रेटर के, आर्बिट्रेटर के सिवाय मतलब कि आर्बिट्रेटर को एक्सक्लूड कर दिया उसने। आर्बिट्रेटर भी है, कोर्ट की तरह ही काम करता है, वो भी फैसला लिखता है, वो भी सारे के सारे उसमें एविडेंस कलेक्ट करता है और जितनी कोर्ट की प्रोसीडिंग होती है ना, तकरीबन आलमोस्ट वो भी नोटिस करता है, वो सारी की प्रोसीडिंग वो अप्लाई करता है और उसके बाद वो फैसला लिखता है, लेकिन वो कोर्ट नहीं कहलाता है। क्यों नहीं कहलाता है? क्योंकि आर्बिट्रेटर जो होता है वो सिर्फ एक आ, किसी भी शख्स को अपॉइंट किया जा सकता है आर्बिट्रेटर के तौर पर। वो किसी का, दोनों पार्टीज़ का अगर कोई जानने वाला है वो उसको अपॉइंट किया जा सकता है या किसी भी अदर पर्सन को अपॉइंट किया जा सकता है। उसके लिए ज़रूरी नहीं होता कि वो लॉ नोइंग पर्सन हो, उसके लिए ज़रूरी नहीं होता कि वो जुडिशियल पर्सन हो, मतलब कोई जज हो, कोई भी हो सकता है वो। तो इस वजह से उस आर्बिट्रेटर को इससे एक्सक्लूड किया गया। और कोई भी इसके अलावा कोई भी शख्स जो कि लीगली अथोराइज्ड है एविडेंस लेने के लिए वो कोर्ट कहलाएगी। जैसे कि ट्राइब्यूनल होती है, ट्राइब्यूनल भी लीगली अथोराइज्ड होती है एविडेंस लेने के लिए, तो वो ट्राइब्यूनल भी कोर्ट की ही कहलाएगी। अच्छा जी, अगला है आर्टिकल टू। अच्छा, इसको पढ़ते हैं ऐसे हैं, article two clause one sub clause B. तो वो बी जो है वो डॉक्यूमेंट का बताती है। डॉक्यूमेंट से मुराद कोई भी मैटर जो कि एक्सप्रेस्ड किया गया हो या डिस्क्राइब किया गया। अब एक्सप्रेस और डिस्क्राइब में क्या फ़र्क होता है? एक्सप्रेस से मुराद है कि उसको उसके ऊपर वो नज़र आ रहा है बज़ाहिर आपको लिखा हुआ कुछ या बयान किया गया, या कोई ऐसी स्टेटमेंट है जो कोई नरेशन के तौर पर, जैसे कि आपको अगर कोई किसी जगह पर कोई एक हम स्टैंप लगा दें तो वो एक्सप्रेसली उसमें नज़र आ रही है और उसके ऊपर जो स्टेटमेंट सारी लिखी हुई है वो आपकी डिस्क्राइब्ड है, वो नरेशन टाइप है कुछ चीज़। अपॉन एनी सब्सटेंस, अब किसी भी सब्सटेंस के ऊपर है, किसी भी सब्सटेंस से मुराद कोई भी सब्सटेंस, चाहे वो अगर किसी दरख्त के ऊपर भी कोई स्टेटमेंट लिखी हुई है, जैसे कि वो लवर्स होते हैं, अगर वो जाएं किसी दरख्त के ऊपर वो ऐसे हार्ट शेप बना दे, उसके अंदर वो अपना दोनों का नाम लिखा है, तो वो जो है वो दरख्त की वो पोर्शन जो है वो डॉक्यूमेंट बन जाएगा। और अगर उसको कोर्ट में प्रूव करने की ज़रूरत पेश आए तो वो प्रूव हो सकता है। अब वो उसके लिए ज़रूरी नहीं होता कि वो दरख्त ही उखाड़ के लेके आया जाए कोर्ट में, तो फिर वो साबित होगा कि भाई वो है, उस दरख्त की वो जाके पिक्चर बनाई जा सकती है, या फिर कोर्ट उसके लिए लोकल कमीशन अपॉइंट कर सकती है कि वो जाए जाके देख के आए वहाँ पे कि वाकई वो दरख्त है, उसके ऊपर इस तरह की डिस्क्रिप्शन है या नहीं। अब यहाँ पे फिर वो एक और सवाल अराइज होगा कि भाई वो जो दो नाम लिखे हुए हैं वो इन दोनों के ही नाम है या फिर किसी और के नाम है, तो उसको भी ज़ाहिर प्रूव करना पड़ेगा कि भाई वो किस टाइम पर किस जगह उन्होंने डेट टाइम मेंशन किया होगा, सिग्नेचर किए होंगे या कुछ भी होगा, तो वो तो फिर खैर अदरवाइज है प्रूफ।